अगले महीने की पांच तारीख यानी पांच अक्टूबर से क्रिकेट के महाकुम्भ की शुरुवात हो जाएगी। भारत की मेजबानी में आगामी वर्ल्ड कप ODI वर्ल्ड कप 2023 खेला जाना है। इस ICC टूर्नामेंट में टीम इंडिया की कप्तानी धाकड ओपनर रोहित शर्मा के पास होगी। भारत का पहला मैच आठ अक्टूबर को चेन नई में आस्ट्रेलिया के खिलाफ होगा। इस बीच एक बड़ी खबर सामने आई है। वर्ल्ड कप के बाद एक खिलाडी सन्यास का ऐलान कर सकता है। भारत के पास 12 साल बाद वंडे वर्ल्ड कप जीतने का बड़ा मौका है। टीम इंडिया ने साल 2011 में वानखेडे स्टेडियम में खेले गए फाइनल मैच में श्री लंका को हरा कर खिताब जीता। तब टीम की कमान दिगज, महेंद्र सिंह, धोनी संभाल रहे थे। इस बार भारतिये टीम की कप्तानी रोहित शर्मा संभालेंगे। रविचंद्रन अश्विन ने वाउम अप मैच से पहले एक इंटर्व्यू में दिनेश कार्तिक से कहा। मैं कह सकता था कि तुम मजाक कर रहे हो, जीवन आश्चर्य से भरा है, इमानदारी से कहूं तो मैंने नहीं सोचा था कि वर्ल्ड कप में खेलूंगा। 37 वर्षिय अश्विन ने आगे कहा, इन टूर्णामेंट में दबाव से निपटना सरवोपरी है और ये तय करेगा कि टूर्णामेंट कैसा होगा। एक अच्छी जगह पर रहना, इस टूर्णामेंट का आनंद लेना मुझे अच्छी स्थिती में रखेगा। ये भारत के लिए मेरा आखिरी विश्व कप हो सकता है, इसलिए टूर्णामेंट का आनंद लेना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है।